नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस विशेष चुनावी संस्करण में। और हमारे साथ तीन चुनाव के विश्लेषक हैं, बहुत अनुभवी विश्लेषक omkar chaudhary जी, धीरेन्द्र पुंडीर जी और abhishektiwari, जो अभी स्वयं कर्नाटक जा रहे हैं। इनकी टीम पहले से कर्नाटक में है और हमारे चिंतामणि जी की भी टीम जो है वहाँ पर है। तो मैं हम आरंभ करते हैं आज का कार्यक्रम। आरंभ करते हुए सभी का स्वागत करता हूं मैं, ओंकार जी का, अभिषेक जी का, धीरेन्द्र जी का। और याद दिला दूं कि जब लगभग दो महीने पूर्व हमने कर्नाटक के एक ओपिनियन पोल किए थे, ओपिनियन पोल में जो आ, हमारा चिंतामणि जेडी जो पोल था उसका जो आंकड़ा था वो था बीजेपी नब्बे, कांग्रेस सौ और पच्चीस से तीस जेडीएस। तो अब कुछ चैनल्स के भी ओपिनियन पोल आ गए हैं और चैनल्स के ओपिनियन पोल जो आए हैं वो बड़े मिक्स्ड हैं। एक तरफ एबीपी है जो बीजेपी को अड़सठ से अस्सी और कांग्रेस को एक सौ बारह से एक सौ तीस तक दे रहा है, और जेडीएस को भी उनका तो खैर एक बड़ा, क्योंकि वो सीटीवी का है, सीटीवी की रेंज तो बहुत बड़ी रहती है। फिर उसके बाद जी का जो आया उसमें वो हंग असेंबली दे रहे हैं, लेकिन लार्जेस्ट पार्टी बीजेपी को दे रहे हैं। इसी तरह से कन्नड़ में जो एशिया नेट चलती है उसका भी आया है और उसने भी बीजेपी को लार्जेस्ट पार्टी बताया है। तो ये बड़ा एक कंफ्यूजिंग मामला चल रहा है। तो अभी कुछ दिनों पहले abhishektiwari जी ने भी एक पोल किया था, पहले उनका रिजल्ट ले लेते हैं, उसके बाद फिर हम धीरेन्द्र जी और ओंकार जी के पास चलते हैं। जी अभिषेक जी, लेटेस्ट क्या है आपके हिसाब से?
लेटेस्ट अभी मैं jaipur dialogue पे ब्रेक करने वाला हूँ। मेरा चैनल का जो है वो एक महीने पुराना डेटा था, लेकिन इस डेटा में बदलाव करने की दो वजह रही है सर, दो महत्वपूर्ण कारण है। एक जो ईडब्ल्यूएस में मुसलमानों का आरक्षण है वो चार परसेंट कम कम करके लिंगायत और वोकालिंगा को दिया गया है, उसका भी हमको इफेक्ट देखना था कितना पड़ता है। चिकमंगलूर में हमको देखना था कि टी रवि का कितना प्रभाव पड़ रहा है, और ये सारा चीज अपडेट करने के बाद एक नया आपके सामने मैं पहले प्रेजेंट कर रहा हूँ। बीजेपी छिहत्तर सीटें, आईएनसी अड़सठ सीट, जेडीएस अट्ठाईस और टफ फाइट बावन सीटों पे। इन बावन सीट, हाँ, कोई ये ना समझे कि इसमें लार्जेस्ट पार्टी अभी जो है बीजेपी को है छिहत्तर से अस्सी एक्चुअली है, और अड़सठ से बासठ से अड़सठ कांग्रेस है, जेडीएस 22 से 28 है, लेकिन टफ जो फाइट है वो लगभग बावन सीटों पे है।
बावन।
इसमें भी बीजेपी को बढ़त थी, लेकिन हमने अभी तक उसको टफ में ही रखा है। बीजेपी को लगभग लगभग इसमें 30 सीटों पे सर बढ़त है, लेकिन फिर भी हमने उसको टफ फाइट में रखा है। अगर आप आ, मैं दूसरे चैनल का नहीं कह सकता, उन्होंने कोस्टल रीजन में बीजेपी को जो है वो बहुत कम सीटें दी थी, 19 सीटें ही हालांकि कोस्टल रीजन में, लेकिन अभी भी मैं कह रहा हूं 12 सीट बीजेपी, आईएनसी 2 और टफ फाइट 5 है, और इन पांचों में बीजेपी अहेड थी सर, लेकिन फिर भी हमने इसको टफ फाइट में रखा है। पिछली बार बीजेपी का कोस्टल रीजन में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था। इसके अलावा हम आते हैं नॉर्थ मुंबई कर्नाटक, यहाँ पे 50 सीट थी। यहाँ पे भी जो दूसरे ओपिनियन पोल है उन्होंने कांग्रेस को आगे दिखाया, लेकिन हमारे हिसाब से अभी भी बीजेपी 22 सीट जीत रही है, आईएनसी 13, टफ फाइट जो है वो 15 से 17 सीटों में है, वहां भी बीजेपी आगे है। तो हमारे हिसाब से अगर अभी पोल देखें तो थोड़ा सा अपग्रेड करके मैंने ये कहा है छिहत्तर से अस्सी।
और हैदराबाद कर्नाटका?
हैदराबाद कर्नाटक में सर वहां पे भी बीजेपी आगे है, उसका अभी थोड़ी देर में दे रहा हूं, मेरे पास जब तक बैकडेट से पूरे डेटा आते हैं हैदराबाद कर्नाटक के वो मैं दे देता हूं। वहां भी बीजेपी बुरा नहीं कर रही है सर जी। छिहत्तर से अस्सी बीजेपी लार्जेस्ट पार्टी, बासठ से अड़सठ कांग्रेस।
जी
अब ये जो पचपन बावन सीट है इसमें फाइट है, जो बेटर अच्छा कैंपेन कर लेगा, आ, अपने बातों को रख लेगा, वो निकल जाएगा सर जी।
चलिए हम चलते हैं अब ओंकार जी के पास। ओंकार जी, आपने सुना तो ये सभी का जो है जितना भी निष्कर्ष आ रहा है वो सब यही दिखा रहा है कि मामला बहुत पेचीदा है। अब यहाँ पर अलग-अलग पार्टियां अलग-अलग रणनीतियां अपना रही हैं, अलग-अलग अपने तरह-तरह के असलहे निकाल रही हैं वोट खींचने के लिए। तो आप इसको कैसे देखते हैं? आपको क्या लगता है कि आगे क्या हो सकता है, किस पार्टी की क्या रणनीति रहेगी?
देखिए, मुझे लगता है संजय जी के बीजेपी के लिए इस बार कर्नाटक जो है वो आसान तो बिल्कुल रहने वाला नहीं है। कई तरह की दिक्कतें हैं, नेतृत्व को लेकर के भी है, कुछ दूसरे इश्यूज भी हैं, और विधायकों का जो परफॉर्मेंस रहा है, सरकार का भी ओवरऑल जो परफॉर्मेंस रहा है, उसको लेकर के भी लोगों की नाराजगियां हैं। और जैसा कि हम देखते आए हैं हर राज्य के चुनाव में कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैलियां वगैरह शुरू होती हैं, जो एक माहौल बनता है उसमें जो थोड़ा बहुत नुकसान पार्टी को दिखाई देता है, कई बार उसकी भरपाई हो जाती है। कुछ राज्यों में नहीं होती है, जैसे हिमाचल प्रदेश में। हालांकि हिमाचल प्रदेश में जितनी सीटें कांग्रेस ने जीती हैं उनकी लीड बहुत ही कम है, ना के बराबर है। बहुत मामूली मामूली अंतर से वो सारी सीटें बीजे कांग्रेस ने जीती और बीजेपी ने हारी हैं। लेकिन कर्नाटक में तो मैं अगर आसान शब्दों में कहूं तो डिपेंड करेगा कि भारतीय जनता पार्टी का परफॉर्मेंस इसके आगे जाएगा या नहीं जाएगा, डिपेंड करेगा कि राहुल गांधी कितनी जल्दी वहां सक्रिय होते हैं।
<laughs> मतलब भाजपा का छुपा हथियार।
जी, तो राहुल राहुल गांधी अगर जल्दी सक्रिय हो गए वहां पे तो भारतीय जनता पार्टी का जो रास्ता है थोड़ा आसान हो जाएगा, इनको ज्यादा मेहनत करनी नहीं पड़ेगी, क्योंकि जहां जहां पैर पड़े संतन के तहां तहां बंटा धार, जहां जहां वो गए हैं, चाहे गुजरात हो, पश्चिम बंगाल में तो नक्सलबाड़ी में बस एक ही सभा की थी, लेकिन कम से कम टोकन के रूप में तो हम कह सकते हैं ना कि बंगाल भी गए और वहां कांग्रेस का जीरो आया, जीरो आया या एक आया, और
स्टार स्टार कैंपेन
ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो
<clears throat> जी जीरो आया,
ज़ीरो मतलब उसमें क्या बोलते हैं, ज़ीरो तो उसमें सॉरी गलत बोल गया।
विधानसभा,
हाँ हाँ, विधानसभा में तो एक आया था। हाँ।
जी जी जी। इसी तरीके से हिमाचल में नहीं गए तो वहां पार्टी जीत गई। पर यहां तो जब वो भारत जोड़ो तोड़ो यात्रा कर रहे थे तो सबसे ज्यादा समय उन्होंने कर्नाटक में लगाया, 21 दिन लगाए। तो थोड़ा अगर वो अति उत्साहित हो गए, जो हाल में उनके साथ हादसा पेश आया है उससे वो थोड़े उत्साहित हो गए, और कांग्रेस के जो उनके शुभचिंतक हैं, उनके आसपास की जो मंडली है, उसने अगर उनको चने के झाड़ पर चढ़ा दिया तो हो सकता है वो जल्दी सक्रिय हो जाए कर्नाटक में कि मेरी लोकप्रियता इस समय चरम पर है, लोग मुझे सुनेंगे, विक्टिम कार्ड खेलने की कोशिश करेंगे। तो मेरा मानना यह है, शुरुआती रिमार्क्स मेरे यही हैं कि भारतीय जनता पार्टी टक्कर में है, सबसे बड़ी पार्टी बनकर के उभरेगी, इसमें भी कोई संदेह दिखाई नहीं दे रहा है। Single largest Bharatiya Janata party ही रहेगी, ऐसा मेरा मानना है।
कुछ उलट फेर हो जाए बाद में वो अलग बात है।
दो महीने पहले हम हमारे ओपिनियन पोल में ये कांग्रेस लार्जेस्ट पार्टी आ रही थी, याद करें आप।
कांग्रेस, जी जी जी, नहीं कुछ चैनल दिखा रहे हैं, मैं अभी देख रहा था तो एक चैनल दिखा रहा था कि कांग्रेस पार्टी जो है वो 115 से 127 सीटें जीत सकती है,
हाँ, वो एबीपी।
दूसरा दिखा रहा है 88 से 98 जीत सकती है, और जो 88 से 98 दिखा रहा है वो भारतीय जनता पार्टी को 96 से 106 दिखा रहा है। तो ये अंतर्विरोध चल रहे हैं अलग-अलग चैनलों के। अब जिस तरह के ओपिनियन पोल होते हैं, सर्वे होते हैं, उन किस्से कहानियों को तो हम बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं संजय जी। बहुत कम ऐसे सर्वे और ओपिनियन पोल होते हैं जिनको आप कह सके कि हाँ इन पर भरोसा किया जा सकता है। अभी जो सबसे विश्वसनीय अगर कोई दिखाई देता है तो जो आज तक के लिए गुप्ता जी कर रहे हैं वो थोड़ा नजदीक रहते हैं परिणामों के। बाकी किसी सर्वे पर, किसी ओपिनियन पोल पर आप इतनी जल्दी भरोसा नहीं कर सकते हैं। अंतिम निर्णय आने तक भी आपको इंतजार करना पड़ता है। जी।
जी, धीरेन्द्र जी।
देखिए, लड़ाई तो दिलचस्प होने जा रही है, उसमें तो कोई शक नहीं है। और मुझे लगता है कि एक चेहरा जो प्रधानमंत्री मोदी का है वो वहाँ फिर वापस बीजेपी के लिए काम करेगा, या जो भी ताकत होगी वो वहाँ बीजेपी के प्रधानमंत्री के चेहरे पे होगी। साथ ही येदियुरप्पा कितनी ताकत के साथ अपने समुदाय को आंदोलित कर पाते हैं, वहाँ तक पूरी ताकत ला पाते हैं, ये बीजेपी के लिए बड़ी चीज होगी। वरना तो अलग-अलग हिस्सों में बटी हुई बीजेपी वहाँ भी दिखाई देती है। आप बोमई बहुत तरह से प्रभाव छोड़ते हुए नहीं दिखे, ईश्वरप्पा जैसे लोग करप्शन के चार्जेस में जो, जो अलग-अलग लीडरशिप रही वो है। इसके अलावा अगर आप वो कलिंगा का देखेंगे तो वो बहुत लंबे समय से इनके साथ नहीं है, इस तरह से इतनी ताकत के साथ नहीं है। वो सीधे तौर पर या तो उसकी पार्टी है हसन मांड्या या ये तमाम जो फोर्टे हैं देवेगौड़ा के, वो अभी रहेंगे। और चूंकि बिल्कुल क्लियर आता, क्योंकि अभी हम ज्यादातर राज्यों में देख रहे हैं जो क्लैरिटी ऑफ जो उसका वोटिंग का है पैटर्न का, वो यहाँ इसलिए नहीं दिख रहा क्योंकि यहाँ एक पूरा का पूरी कास्ट की ताकत तीसरे जो पार्टी है जेडीएस, वो बैलेंसिंग व्हील के तौर पर है, उसमें कोई अभी भी कमजोरी आते हुए नहीं दिख रही। तमाम सर्वे हो या वैसे मैं सर्वे पर बहुत ज्यादा किसी पर भी रिलाई नहीं करता हूं, लेकिन अगर हम लोग वैसे भी देखें तो वो दिखाई देता है कि अभी भी वो तीसरी पार्टी है और वो अपनी स्ट्रेंथ, यानी जो उसकी कास्ट की स्ट्रेंथ है, जो उन पर सीटों पर जो इक्वेशन वो बनाते हैं और उन हिस्सों में मुस्लिम वोट को भी वो अपने साथ अगर जेल कर लेते हैं तो उतनी सीटें वो लेते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। ओल्ड मैसूर का इलाका या तमाम चीजों का इलाका उनका है। दूसरी जो कांग्रेस के पास है, जो ताकत या लोगों को जो आते हुए दिख रही है, लोगों को बड़ी पार्टी बनते हुए दिख रही है, तो उसके पीछे सबसे बड़ा कारण डी के शिव कुमार नहीं है वहां, या वो सिद्धरामैया वहां वाकई लोकप्रिय नेता है। अठारह फीसदी वोट शेयर जो दलितों का है उस पर एक बहुत स्ट्रॉन्ग पकड़ है वो उनकी अब, लेकिन डी शिव कुमार के साथ उनका रिश्ता अभी भी इस वक्त हम लोग जब बात कर रहे होंगे तब भी कोई ना कोई बयान वहां चल रहा होगा जो लोकल में है, जो उनको मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं। और बाकी चूंकि कांग्रेस के पास और कुछ वहां है नहीं इस बात के अलावा कि बीजेपी के शासन की जो वहां जो हालत हुई है या बीजेपी जो नए वोटर्स जोड़ पाने में अभी तक जो दिख रही है कि बहुत ज्यादा सफल नहीं दिख रही है। प्रधानमंत्री मोदी 2013 से वहां लगभग अब तक 32 सभाएं कर चुके हैं, अब 32 बार वहां आकर जा चुके हैं। तो प्रधानमंत्री मोदी वहां जाके ये कह सकते हैं कि हाँ मेरा कनेक्ट है, मैंने शुरू से कोशिश की और लगातार राज्य के लिए, चूंकि वहां सबसे बड़ी दिक्कत ये आती है कि जो जो सेंट्री शहर हैं, बेंगलोर जैसे शहर है, वहां सबसे कम वोटिंग होता है, सबसे कम वोट होता है। आ, मतलब वहां के ज्यादातर अर्बन एरियाज में बहुत कम वोटिंग पैटर्न का है, हालांकि पूरे कर्नाटक में चौहत्तर परसेंट है, तो गांव में पहले से ही आ, बहुत ऊपर तक वोट परसेंटेज शेयर है। इसलिए प्रधानमंत्री मोदी कहाँ अपने लोगों को उठाएंगे, कहाँ से वो वोट खींचेंगे, ये उनके कंधे पर पूरी बीजेपी टिकी हुई दिख रही है। लेकिन मैं मेरे पिछले बार के एक्सपीरियंस के हिसाब से कह रहा हूं, क्योंकि मैं अभी आ, मैं वहां नहीं गया हूं, अगले एक हफ्ते में मैं वहां रहूंगा, आ, मतलब एक हफ्ते में चला जाऊंगा, लेकिन जो पिछली बार का एक्सपीरियंस था वो बिल्कुल इसी तरफ इशारा करता है कि बीजेपी नो डाउट आज भी सबसे बड़ी ताकत है वहां, और कोई कारण मुझे नहीं दिख रहा है कि राहुल गांधी या कोई चीज इस तरह का इशू वहां कोई मसला है कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया, वो इस्तीफा दें, दो सीटों से जीत जाएं या दो सीटों में जाके वो भर्ती हो जाएं, ये कहें कि मैं हूं वहां, इसका कोई भी कर्नाटक पे कोई असर नहीं होगा। उनका जाना न जाना मुझे नहीं लगता कि कांग्रेस के लिए कोई मायने रखता हो। मल्लिकार्जुन खड़गे जो एक नए अध्यक्ष के तौर पर हैं, पार्टी के अध्यक्ष हैं, वो इस बात की जरूर कोशिश करेंगे कि साहब उनकी इसको स्वीकृति मिल जाए कि उनको जो है ये पार्टी ताकतवर मान ले, और उसके लिए जरूरी है कि वो कर्नाटक में कुछ काम करते हुए दिखाई दे। और उनकी ये पूरी कोशिश हो रही है कि वो डी शिव कुमार अपनी महत्वाकांक्षा भूल जाए या सिद्धारमैया अपनी एरोगेंस छोड़ दें और ये दोनों मिलके एक पहिए की तरह रथ को चलाएं। हालांकि उनका खुद का एक तीसरा धड़ा वहां, जो मतलब मैं बातचीत करता हूं कांग्रेस के लोगों से वहां, उसमें एक नई कहानी ये हो गई कि उनका भी एक तीसरा धड़ा वहां खड़ा हो गया और वो ऐसे बिहेव नहीं कर रहे हैं जैसे लोग पूरे देश की पार्टी के अध्यक्ष हों। तो आज की डेट में जब हम लोग पहला रिमार्क करते हैं तो मुझे लगता है बीजेपी अभी भी सबसे बड़ी पार्टी है, पिछली बार की तरह जिस तरह से वो आ, कुछ सीटों से रह गई थी, मुझे लगता है कि सीटों पे ज्यादा से ज्यादा वही अंतर उसको एक दर्जन तक वो पहुंचेगा, तो सौ तक मुझे आज की डेट में पहुंचना चाहिए। ये मैं तब कह रहा हूं जब मैं बेंगलोर अभी नहीं पहुंचा हूं। तो आज की डेट में भी बीजेपी को भी मुझे कोई कारण नहीं दिख रहे हैं इस तरह के कि वहां कांग्रेस बहुत तेजी से सर्ज करने लगी हो, अचानक बहुत बड़ा काम हो गया हो। क्योंकि काम और उस तरह की वोटें हम लोग बातचीत में जरूर करते हैं, लेकिन वहां अभी जातीय समीकरणों का दौर है। मठ किसकी तरफ जाते हैं, मठों का क्या रुख रहता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट प्ले करता है और मुझे अभी तक कोई बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज उनमें नहीं दिख रहा है। जी सर।
हाँ जी अभिषेक जी, जो इश्यूज अब आएंगे वो एक तो भारतीय जनता पार्टी के हवाले से येदियुरप्पा का क्या रोल रहता है वो भी देखना पड़ेगा। साथ में जहाँ तक कांग्रेस का सवाल है वहाँ पर उनके पास में D K Shivakumar versus Siddaramaiah versus अब खड़गे, जैसा कि कहा धीरेन्द्र जी ने कि वो स्वयं रेफरी के रूप में ना होकर स्वयं एक खिलाड़ी के रूप में उतर चुके हैं वहाँ मैदान में। तो ये जो सब होगा इसमें से आप किस तरफ पलड़ा झुकता देखते हैं? क्योंकि कोस्टल में जो ये कहा जा रहा है कि प्रवीण नेट्टारू के बाद में जो भारतीय जनता पार्टी का एक ढुलमुल रवैया रहा उसको लेकर कार्यकर्ताओं में बहुत रोष है, और आपके मुंबई कर्नाटका में ये कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और बहुत सारे जो है वो करप्ट लोग ले लिए। करप्शन एक बहुत बड़ा इशू बना हुआ है, विशेषकर ग्रेटर बेंगलोर में और बेंगलोर सिटी में। तो इन मुद्दों पर आप कृपया प्रकाश डालें।
हाँ, ज़रूर इस मुद्दे पे हम बात करेंगे, लेकिन आ, बात करने से पहले मैं एक बात कहूँ कि जब चिंतामणि जी ने पोल किया था दो महीने पहले, हम इस मुद्दे पे बैठे, तो मैंने कहा था कि डिपेंड करता है कि 90 सीट वाली बीजेपी जेडीएस जो सॉरी जेडी jaipur dialogues का ये पोल देखने के बाद अपने आप को कितना सीरियस लेती है, कुछ काम करती भी है मूलभूत ढांचे में, स्ट्रक्चर में बदलाव के नहीं। तीन चार देखिए, इन्होंने एड्रेस करने का प्रयास किया, चाहे उसके बाद वो आ, मुसलमानों के रिजर्वेशन को लेकर के या फिर येदियुरप्पा के दोनों बेटों को नेतृत्व में ले करके मेन फोकस में लाने का, टी रवि जी को आगे बढ़ाने का। अब आ, आपने दूसरा बोला था कि हाँ सीटी रवि का।
सीटी रवि जुबिन,
उसके बाद आपने बोला था कि हैदराबाद कर्नाटक का क्या स्थिति है, तो वहाँ पे इकतालीस सीट जो है, बीदर की छः, कलबुर्गी का नौ, गुलबर्गा है, यदीर है, कोप्पल है, रायचूर है, बरेली, विजयनगर। इसमें से बीजेपी फिलहाल बारह सीटें श्योर शॉट है और ग्यारह पे टाइट फाइट है।
अब जो धीरेन्द्र सर बोल रहे थे कि कोई डाउट
अब मैं हैदराबाद कर्नाटक में ये जो आपका बीआरएस की जो एंट्री हुई है और जेडीएस के साथ जो उसका समझौता हुआ है, उसका कोई असर पड़ेगा क्या?
बिल्कुल पड़ेगा सर, वो दिख भी रहा है। लेकिन इसको कंपनसेट लगातार अमित शाह जो है ना, मैसूर में एक बात बोली जा रही है, इस पे लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं कि इस बार मैसूर रीजन में जो है बीजेपी मिरेकल करने वाली है, कुछ चमत्कार करने वाली है और बहुत फोकस है वहां का कैडर बीजेपी और खुद इवन अमित शाह मैसूर रीजन में। तो उनको पता है कि कहां से यहाँ का सीट वहां कितना बैलेंस कर सकते हैं, उस पे फोकस लगातार जारी है। दूसरा जो आपने कहा था सिद्धरमैया और डी के शिवकुमार, सर फाइनेंसर है कर्नाटक का डी के शिवकुमार, ठीक है, धीरे धीरेन्द्र सर की बात शत प्रतिशत सही है कि सिद्धरमैया का तो सिक्का चलता ही है, लेकिन इस वक्त टॉप लीडरशिप जो कांग्रेस की है यानी बंटी बबली, वो उस पे ज्यादा फोकस रहते हैं जो अच्छा फाइनेंसर हो। अब ऐसे में खड़गे जी तक कौन ज्यादा पैसा पहुंचा के किसके ज्यादा कैंडिडेट टिकट ले पाएंगे, किसके फेवर में, वो भी मैटर करेगा सर अंतिम चरणों में, उस पे भी हमें ध्यान देना होगा। तो ये पोल, और आपके दर्शकों के लिए एक चीज मैं निकाल के लेके आया हूं, ये opinion poll Khan market gang करता है, इन्होंने 2018 में भी ओपिनियन पोल करे थे। मैं थोड़ा सा दिखाता हूं किसने बीजेपी को लार्जेस्ट पार्टी बताया था। पब्लिक टीवी, इन्होंने भी बीजेपी को कम सीटें दी थी, आईएनसी को ज्यादा दिया था। सीएचएस बीजेपी सेकंड नंबर की पार्टी थी, कांग्रेस पहले नंबर की पार्टी थी। क्रिएटिव, इन्होंने बीजेपी को ज्यादा दिया था और आईएनसी को कम दिया था। सी फोर्स, इन्होंने तो सरकार बना दी थी आईएनसी की। इंडिया टुडे, इन्होंने 90 से 101 कांग्रेस को दिया था और बीजेपी को 78 से 86 दिया था। बीटीवी, इन्होंने भी बीजेपी को दूसरे नंबर पे रखा था, कांग्रेस को आगे रखा था। टाइम्स नाउ वीएमआर, इन्होंने भी कांग्रेस को नंबर 1 पे रखा था। एबीपी न्यूज, इन्होंने 92 से 102 दिए थे। तो आप देख सकते हैं कि कर्नाटक को लेकर के बीजेपी को शुरू से ही दिल्ली सेंट्रिक मीडिया जो है वो सेकंड नंबर पे रखता है और कॉन्शियस रहता है कि बीजेपी कुछ खास नहीं करेगी। लेकिन ये जो नई, नई स्ट्रेटेजिक नहीं, ये तो सबूत है ना।
<laughs> ये ये जो ये जो है अभिषेक जी, आप देशमुख पर आप आरोप लगा रहे, देशमुख तो कह सकता है ना कि देखो मैंने कहा था कि कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है, उन्हीं की सरकार बनी थी शुरू में तो।
नहीं सर, सर मैं
<laughs> सरकार उनकी नहीं बनी थी, उनके सहयोगी की बनी थी। वो तो बेचारे बाहर से सपोर्ट कर रहे थे, बाहर से नहीं, हाँ, अंदर से ही सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन हाँ ठीक है, मुख्यमंत्री तो उनका नहीं बना था।
नहीं, धी, दे, मुझे लगता है धीरेन्द्र सर इसको ज्यादा बेहतर एड्रेस कर पाएंगे कि ये कोई नया बात नहीं है कि हम नॉर्थ के लोग कुछ चीजों के बारे में अलग सोचते हैं। अच्छा कर्नाटक है, वहां कास्ट पॉलिटिक्स नहीं होगी। मैं भी पहले ऐसा ही सोचता था कर्नाटका में जब तक टीम नहीं भेजी थी, मैं स्वयं एक बार पिछली बार होके नहीं आया था, तो मुझे लगा यार कर्नाटक वेल डेवलप्ड स्टेट है, यहाँ यूपी बिहार सा कास्ट पॉलिटिक्स थोड़ी ना।
जबरदस्त कर्नाटक कर्नाटक में कास्ट पॉलिटिक्स है और जो कर्नाटक के व्यूवर्स अभी देख रहे होंगे वो मेरी बात को मानेंगे भी कि कर्नाटका में तो ऐसा लग रहा है कि कास्ट पॉलिटिक्स को हैंडल किए बिना कोई पार्टी सत्ता में आ ही नहीं सकती। यहाँ रिलीजन हिंदू मुस्लिम ओवैसी फैक्टर बाद में बात करेंगे, यहाँ तो हिंदुओं के अंदर इतना फैक्टर है। हिंदुत्व के नाम पे जो प्रवीण नेतृत्व की बात हो, डेफिनेटली नाराजगी है, लेकिन सर हिंदुत्व के ऊपर अभी भी कर्नाटक में पांच से छह प्रतिशत का ही वोट है। आप चुनाव जीतेंगे तभी मूलभूत ढांचों में परिवर्तन करेंगे। दूसरी चीज जो हमने देखी है सर, और मैं आपके दर्शकों को जरूर बताना चाहूंगा, योगी मॉडल का बड़ा असर है सर कर्नाटक। वो आप किसी भी समुदाय से अगर आप, लेकिन ये जब पूछेंगे ना कि मुसलमानों को छोड़ के, अच्छा आपको योगी जी का मॉडल कैसा लगा? आ, ये बहुत अच्छा, बहुत अच्छा मॉडल है, योगी जी जैसा ही चीफ मिनिस्टर होना इधर भी। एक बार योगी जी जैसा अगर कंट्रोल किया लॉ एंड ऑर्डर तो बड़ा मजा आ जाता। जो उनका बोलने का इस प्रकार का वो हिंदी बोलते हैं, बड़ा मजा आता है। तो ये समझ में आता है कि सर वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन वहां भी उतना ही बड़ा मुद्दा है जो उत्तर प्रदेश में है। जी।
जी ओंकार जी, ये जो विषय आए हैं इनके बारे में आप क्या सोचते हैं, ये कैसे आगे चलेंगी रणनीतियाँ, किस प्रकार से बनेंगी? क्योंकि अभी तो लगभग एक महीना है, एक महीने से भी अधिक है। इस बार बहुत जल्दी इन्होंने अनाउंस कर दिया। कभी नॉर्मली जब सिंगल इलेक्शन होता है तो अब नोटिफिकेशन से दो एक दो तीन दिन पहले ही अनाउंस करते हैं। अभी इनका नोटिफिकेशन तो अभी एक हफ्ते दूर है।
देखिए, जो कुछ धीरेन्द्र जी ने कहा, जो कुछ अभिषेक जी ने कहा जेडीएस के बारे में, मैं उसमें कुछ जोड़ना नहीं चाहूंगा, क्योंकि <clears throat> उनकी जो एक ताकत है वो इंटैक्ट है, उसमें कहीं कोई सेंध नहीं लगा रहा है, ना बीजेपी की तरफ से ना कांग्रेस की तरफ से। जहां तक कांग्रेस का प्रश्न है और खड़गे साहब का प्रश्न है, खड़गे साहब सोनिया गांधी परिवार की पसंद क्यों बने हैं, ये हमें समझना पड़ेगा। इन्होंने भूपेंद्र सिंह हुड्डा को तो अध्यक्ष नहीं बनाया, जो दूसरे मार्स लीडर हैं जो अपना जनाधार रखते हैं निजी तौर पर, या जो जड़ें पकड़ करके थोड़ा ऊपर उठ सकते हैं, ऐसे भी किसी नेता को नहीं बनाया। 2004 में भी डॉक्टर मनमोहन सिंह को इसलिए ढूंढा गया था कि ये तो पपेट रहेंगे ही, इनका कोई जनाधार नहीं है, ये आज तक कोई लोकसभा का चुनाव नहीं जीत पाए। हाँ, 2014 में खड़गे साहब जीते थे और लोकसभा में कांग्रेस के संसदीय दल के नेता भी बने गए थे, लेकिन 2019 में क्या हुआ, चुनाव हारे, बुरी तरह हारे, फिर इनको राज्यसभा में ले आया गया। और ये वो क्या एक प्रिंसिपल बनाया था इसमें नेशनल हेराल्ड में इनको, एक प्रिंसिपल का पद दिया गया कि अगर कोई एजेंसी पूछताछ के लिए आती है तो खड़गे साहब हाजिर रहेंगे। मतलब लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष बनाने की कोशिश या संसदीय दल का नेता, फिर राज्यसभा में इनको नेता विपक्ष बना दिया गया। नेशनल हेराल्ड में भी जब मोतीलाल वोरा नहीं रहे तो उनकी जगह तो नहीं, पर एजेंसियों का सामना करने के लिए इनको खड़ा किया गया। फिर जब अध्यक्ष पद की बात आई और अशोक गहलोत ने दुलत्ती मार दी तो खड़गे साहब को याद किया गया। तो खड़गे साहब का कोई बड़ा जनाधार कर्नाटक में है या कोई मार्स लीडर है या कोई चमत्कार कर देंगे, मुझे इसकी कोई संभावना और गुंजाइश दिखाई नहीं दे रही है। तो खड़गे साहब का तो सिक्का वहां कितना चलेगा इस पर बड़ा प्रश्न चिन्ह है। जो धीरेन्द्र जी ने कहा कि डी के शिवकुमार और सिद्धारमैया अगर चुनाव में एक साथ दिखाई देना शुरू हो मंचों पर, थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी आ सकती है। लेकिन कांग्रेस में तो संजय जी नेगेटिव ही नेगेटिव हैं सारी बातें। आप क्या प्रियंका गांधी वाड्रा वहां जाकर के कांग्रेस के पक्ष में कोई मतलब ऐसी धुनी रमा देंगी कि भाई एक हवा इसके पक्ष में चल जाएगी, या राहुल गांधी का कोई ऐसा जादू है क्या? खड़गे साहब आपने देख ही लिए हैं, ले देकर के सिद्धारमैया बचते हैं, डी के शिवकुमार फाइनेंसर हैं। जहां तक भारतीय जनता पार्टी का प्रश्न है तो भारतीय जनता पार्टी बहुत ही चतुराई के साथ पत्ते खेल रही है। ठीक है, उनको भी एहसास है बसवराज बोम्मई जो है वो लोकप्रिय मुख्यमंत्री नहीं है और उनका कोई बड़ा जनाधार भी वैसा नहीं है। ठीक है, वो एक ऐसे समुदाय से आते हैं कि जिनका वोट प्रतिशत अधिक है, बहुत सारी सीटों पर वो अपना प्रभाव रखते हैं, लेकिन येदियुरप्पा का स्थान वो ले नहीं पाए हैं, ना ले पाएंगे। और शायद इसी सच्चाई को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी फिर से येदियुरप्पा को आगे लेकर के आई है। हमें इस बात से तो कोई परहेज नहीं है, इनकार नहीं है। शुरू में मैंने कहा कि जब नरेंद्र मोदी की सभाएं शुरू होती हैं तो एक माहौल बदलता है, हर राज्य में बदलता है। और हाल में जिस तरीके से योजनाओं परियोजनाओं का उन्होंने श्री गणेश किया है, लोकार्पित की हैं, वहां पर उनके दौरे गए हैं, उससे थोड़ा बहुत जो एक नाराजगी मुख्यमंत्री के स्तर पर है उसमें कुछ तो कमी आई होगी। ऐसा नहीं है कि वो पूरी तरह खत्म हो गई है।
क्योंकि केवल मुख्यमंत्री के प्रति नहीं होती है, जो पांच साल तक विधायक रहा है उसने अपने क्षेत्रों में काम किए हैं, नहीं किए हैं, लोगों की सुनी है, नहीं सुनी है, लोगों के बीच में वो गए हैं, नहीं गए हैं, इसका बड़ा प्रभाव पड़ता है। तो वहां पर सिचुएशन अभी तो कम से कम मुझे ये दिखाई दे रही है।
धीरेन जी, कांग्रेस ने पत्ता खेला है जो उन्होंने पंजाब में भी खेला था, फेल हुआ। 200 यूनिट बिजली फ्री, ये बिजली फ्री वाला जो मॉडल है ये बिल्कुल आग की तरह पूरे देश में फैल रहा है। और 2000 रुपये हर महिला को, <laughs> वो चाहे बीपीएल हो चाहे अत्यंत धनाढ्य हो, कैसी भी हो, उसको 2000 रुपये दिए जाएंगे। तो आपको लगता है कि कर्नाटक में ये काम करेगा? इसके अतिरिक्त जो और इश्यूज हमने अभी डिस्कस किए हैं उन पे भी आप अपनी अपना मंतव्य रखें।
देखिए, एक तो चीज ये है कि सबसे ज्यादा फ्रीबीज, तमाम चीजें, ये साउथ की देन है। अगर भारत की राजनीति में देखें तो इतनी जबरदस्त देन है, साड़ियां, टीवी सेट और वो सब हम लोग अलग-अलग राज्यों में, यहाँ सिर्फ नॉर्दर्न में सुनते थे उनके बारे में। मतलब आप मुझे करेक्ट कर सकते हैं अपने अनुभव के हिसाब से, लेकिन मैं मेरी समझ के हिसाब से बताता हूँ कि वहाँ जो सब शुरू से हुआ करता था, आ, मतलब करुणानिधि की टाइम से जब पहले वाली सरकार, फिर बाद में जयललिता, एमजीआर का थोड़ा बहुत समय 87 का जहाँ तक अखबारों का मुझे याद है, वहां से हम लोग सुनते थे वो आ, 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 अनाज एक रुपया किलो चावल, वह वहां से शुरू हुआ था, हालांकि उस वक्त था। लेकिन इस पूरे मॉडल को हालिया समय में अगर हमने देखा किसी ने कामयाबी से हासिल किया या इससे इसके सहारे कामयाबी हासिल की, तो वो आम आदमी पार्टी है। और बाकी किसी भी पार्टी को इससे बहुत कुछ मुझे नहीं लगता कि हासिल हो रहा होगा या वहां होगा। तो मुझे नहीं लगता कि कांग्रेस का ये बहुत ज्यादा प्लैंक वहां काम करेगा, क्योंकि अभी जिस तरह की राजनीति तमाम जगह पर घूमने में हम देख रहे हैं, वोटर्स बहुत मुखर है, कास्ट वाइज भी है, सिचुएशंस हैं जो उसकी, जो पार्टी की, जैसे मुझे ये लगता है कि कर्नाटक एक बहुत ही वैसे भी टेस्ट ग्राउंड के तौर पर है। आप देख रहे होंगे टीपू सुल्तान का, टीपू जयंती को लेकर एक पूरा पूरा फटाव है। अगर आप कुर्ग से लेके इधर की तरफ चलते हैं तो वहां आपको कुछ और सोचते हुए लोग मिलेंगे, आप इधर की तरफ आ जाएंगे बीदर, गुलबर्गा, तो यहाँ कुछ और सोचते हुए दिखेंगे। तो मुझे लगता है कि वहां कर्नाटक में जातियों का इक्वेशन एक दूसरे के साथ मिलना जुलना वो बहुत ज्यादा मायने रखता है बामुकाबले बाकी किसी स्कीम्स के, क्योंकि सिद्धारमैया ने उस समय इंदिरा किचन, शायद वही नाम था, क्योंकि मैं लगातार उस जगह घूम रहा था जब, वो बहुत बेहतर स्कीम थी, बहुत अच्छा चलता हुआ था, लेकिन उस समय साफ लग रहा था कि जनता ये फील कर रही है, तुष्टिकरण का मामला है। अभी जो आपने कहा तो प्रवीण नेतारू या तमाम चीजों के मामले के बावजूद आप उनके कार्यकर्ताओं को हम लोग ये कई बार देख चुके हैं। ये पिछले कई सारे चुनाव को 2014 से अगर हम लोग अलग-अलग तरीके से एनालाइज करें तो हम ये देखते हैं कि कार्यकर्ताओं की नाराजगी आखिर में अपनी ही पार्टी की तरफ चली जाती है। मतलब वो ये जानते हैं कि सत्ता जाना बहुत बड़ा नुकसान है। ये हाल फिलहाल के समय में आया, यानी कोई भी पार्टी चाहे वो यहाँ देखे। और बीजेपी के साथ एक अच्छी बात ये जो दिख रही है, जिसकी वजह से मैंने पहले कहा है कि बीजेपी क्यों बड़ी पार्टी हो रही है, मैं उसके लिए आ, सिर्फ इसलिए नहीं कह रहा हूं कि वैसे ही मेरा आकलन है, मैं वहां के जो सिचुएशन है पार्टी की वो देख के कह रहा हूं, क्योंकि बीजेपी के पास लीडरशिप में प्रधानमंत्री मोदी अपने आप में वोट खींचते हैं और वो किसी भी इलाके में बहुत बड़ा, मतलब जब पिछली बार मैं आपको एक उदाहरण दे दूं, शायद दर्शकों को आ, वो लगे, मैं गांव के अंदर घूम रहा था, क्योंकि वहां हिंदी को लेके बहुत ज्यादा मतलब विरोध नहीं है वहां, लेकिन हिंदी वो लोगों को गांव में आती नहीं है उस तरह से। तो मैं क्या करता था कि उनमें से कोई एक को ढूंढ लेता था, फिर वो जो कन्नड़ में बात करता था खूब की आप कीजिए, और वो उनको ट्रांसलेट करते थे। तो एक ने मुझे, जब मैं एक विधायक जेडीएस के विधायक के यहाँ कैंडिडेट के यहाँ खड़ा था और उसके बाहर कार्यकर्ताओं से बात कर रहा था, क्योंकि अंदर जो कैंडिडेट था वो बाहर आना था, तो बातचीत करते करते एक ने कहा कि साहब कुछ बोला, तो मैंने कहा ये क्या कह रहे हैं, तो उसने कहा कि साहब इनके घर में झगड़ा हो रहा है टीवी को लेके, आईपीएल नहीं देखने दे रहे, और उसको लेके रोज इनकी आई वो बोले काकी, काकी बोले, हिंदी में उन्होंने मुझे बताने की कोशिश की कि काकी इनके घर में रोज झगड़ा करती है। तो हमने कहा भाई क्या झगड़ा करते हैं, फिर वो ट्रांसलेटर की मदद से, तो उसने कहा कि वो जो है जैसे ही मोदी आते हैं तो वो आईपीएल नहीं देखने देती, वो उनको देखने लगती है कि ये बहुत बढ़िया बोल रहा है, और हम लोग मजाक करते हैं कि वो ये कह रहा है कि हम तुम्हारे घर आएंगे। तो मैंने कहा यार ऐसा क्या है, क्यों है, उनको हिंदी आती है क्या? कह रहे नहीं, उसको कोई हिंदी नहीं आती, सिर्फ वो मोदी को देखती है। ये कनेक्ट मैं आपको 2018 के चुनाव का खुद का एक्सपीरियंस बता रहा हूं, जो मैं अंदर था, वो एक्सपीरियंस में बढ़ोतरी हुई है मोदी के साथ। अगर आप, मैं देख रहा हूं चाहे त्रिपुरा या सारे चुनावों को देखता हूं और हर एक चुनाव में जाता हूं, वो जो कनेक्ट है महिलाओं के साथ वो अनमैचेबल है। यहां तक कि स्थानीय लीडरशिप को भी वो ओवर पावर करती है। इसके बाद अगर आप देखेंगे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन यकीनन खराब थी, लेकिन एनआईए की कार्रवाई बहुत सारी इफेक्टिव हुई है। इसके अलावा अगर हम गौर करते हैं तो दूसरा लीडर कौन है, दूसरा लीडर भी वहां आपको येदियुरप्पा के बाद अगर कोई दिख रहा है तो दूसरा लीडर वहां योगी आदित्यनाथ है। योगी आदित्यनाथ को लेके वहां काफी जबरदस्त, यानी कुछ वोट खींच के लाने किसकी, जो कार्यकर्ता नाराज है, यानी वो उम्मीद अगर देख रहा है तो अपनी पार्टी भी देख रहा है। ये बीजेपी के लिए पॉजिटिव बात है, ये कोई आ, वो नहीं है कि उनका कार्यकर्ता नाराज, क्योंकि उसके पास एक मॉडल है। वो ये कह रहा है रामनवमी पे उत्तर प्रदेश के 75 जिलों में अगर शांतिपूर्ण जुलूस निकल सकता है, हर जगह हो सकता है, तो वहीं बंगाल, बिहार और यहाँ तक कि गुजरात, जो होम मिनिस्टर स्टेट मतलब जो सबसे सरदार वल्लभ भाई पटेल दिखते हैं और प्रधानमंत्री मोदी जो लोग उनके यहाँ अगर दंगे हो रहे हैं और यूपी में बड़े आराम से जहाँ ये एक ट्रेंड हो गया था, तो वो मॉडल वहाँ उनका कार्यकर्ता योगी में देख रहा है, तो योगी भी उन्हीं के लिए वोट मांगेंगे, अपनी पार्टी के लिए मांगेंगे। तो वो इस कमी को ढक रहा है। तेजस्वी सूर्या जैसे लोग हैं जो भले ही हम लोग बाहर जरूर, लेकिन उन्होंने अपनी एक लाइन ली है, लाइन बनाई है, यानी बीजेपी के पास एक गैलेक्सी है जो उसके लिए दो दो चार चार छह छह वोट एक्स्ट्रा ला सकती है। कांग्रेस की दिक्कत यह है कि कांग्रेस सिद्धारमैया पर वोटों के लिए निर्भर है, संसाधनों के लिए डी के शिव कुमार पर निर्भर है, और पूरे ओवरऑल उसको लगता है कि वहाँ अगर कोई आदमी बड़ा नेशनल चेहरा है तो वो उसके पास सिर्फ मल्लिकार्जुन खड़गे, जो स्टेट में खुद अपने आप को लोकप्रियता में बहुत पीछे पाते हैं सिद्धारमैया के, यानी उनके अंदर का जो जहन है, और चूँकि दोनों का वोट बेस भी एक है अगर जातिगत आधार पर देखते हैं, तो इसीलिए वो भी हमको कंफ्लिक्ट अभी नहीं दिख रहा है। लोगों को शायद ऐसे ही लिख रहा है, और ये बहुत इंग्लिश मीडिया की बहुत ज्यादातर इच्छा होती है कि लगातार बीजेपी वोट से हारे ना हारे, लेकिन कम से कम वोट के काउंटिंग के दिन तक तो हारती रहे, तो वो उस कोशिश में ज्यादा दिखते हैं मुझे लगता है। तो ये सारे इशू जो करप्शन के हैं वो यकीनन वहाँ सर्वाइव कर रहे हैं। खुद बोमई पर आरोप लगाए विपक्षियों ने, सब जगह लगाए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि बहुत व्यक्तिगत आरोप आजकल कहीं किसी चुनाव में मतदाताओं का दिल हिला रहे हैं जो उनकी पार्टी के हैं। और वहाँ वाकई हिंदू मुस्लिम इशू है। अगर नेतारू की हत्या होती है तो जो बीजेपी का वोटर है वो और कमिटेड होता है, और प्रवीण नेतारू की हत्या करने पे जिन पे आरोप आए उनका समुदाय कोई इस बात से बहुत निराश नहीं होता है कि साहब हमारे आदमी ने हत्या कर दी, वो भी अपनी पार्टी के साथ लगा रहता है। तो मुझे लगता है कि समीकरण वाइज उसी तरह के समीकरण है जो हम लोगों ने 2018 देखा था, उसमें बहुत ज्यादा चेंज नहीं मुझे दिखता है। और इसीलिए मैं अभी भी कह रहा हूं कि बीजेपी इसीलिए अभी भी एज पर है। ये तमाम चीजें जो हम लोग कह रहे हैं समीकरण वमीकरण जो बनते हैं वो अमूमन इस आंधी में टूटते हैं जब वो बीजेपी की तरफ जो उनका वोटर है, जो खास तौर से नेशनल सिचुएशन से कांग्रेस के पास कोई ऐसा चेहरा नहीं है जो उनके राज्यों के अलावा किसी और, जो मैं आपको बता देता हूं, वहाँ भूपेश बघेल जाएँगे भाई मैनेजमेंट करने के लिए जाएँगे, अशोक गहलोत पिछली बार भी गए, पिछली बार प्रभारी थे वहाँ वो पूरे चुनाव के दौरान, तो वो वहाँ भी जाएँगे ना। वो पिछली बार एक वोट ला सकते थे तो वो ना इस बार लाएँगे। भूपेश बघेल ना वहाँ पिछली बार ला सकते थे, पिछली बार तो खैर वो थे भी नहीं उसमें, लेकिन वो ना अब ला सकते हैं ना कुछ। तो बी कांग्रेस के पास एक भी वोट खींचने वाला नहीं है, सिर्फ जातिगत आधार पे जो समीकरण बैठ रहे हैं, अठारह फीसदी दलित है, वो कालिंगा में उनको लगता है कि डी के शिव कुमार, लेकिन वो आ, मुझे नहीं लगता इतने प्रभावी साबित होंगे जितने की देवेगौड़ा परिवार रहा है। तो बीजेपी वहाँ अभी आज की डेट में लीड पर है, उसके कारण मैंने आपको मौजूद हैं जो बताया।
हाँ जी अभिषेक जी, एक जेडीएस के एमएलए साहब जो हैं वो बीजेपी में ज्वाइन कर गए और एक बीजेपी के एमएलसी साहब जो हैं वो कांग्रेस में ज्वाइन कर गए। तो हाँ, आया आया राम गया राम का खेल पूरे शबाब पे है पूरी तरह से।
ये तो हर चुनाव में होता है। बड़ी अच्छी बात धीरेन्द्र सर बोल रहे थे, उस पर थोड़ा सा ऐड करना चाहूंगा। जैसे जो आ, चिकमंगलूर है वो सीटी रवि का क्षेत्र है, वहाँ पे पांच विधानसभा सीट है, उसके आंकड़े मैं थोड़ा सा बता दूं। वहाँ पे हमारा सैंपल साइज लगभग तिरपन सौ लोगों का था। हम लोगों ने थोड़ा सीटी रवि के एरिया को ज़्यादा फोकस भी किया था, उसके कई कारण हैं। तो हमने जब देखा कि तीन सीट ये आदमी अपने बल पे लेके आएगा और एक पे फाइट है, तो और शिमोगा में खुद अगर आप सेंट्रल कर्नाटक देखें तो शिमोगा में खुद येदियुरप्पा फैक्टर है। तो ये जो नॉर्थ इंडियन बेल्ट के जितने ओपिनियन पोल मेकर हैं, ये मेरा सवाल धीरेन्द्र सर से भी मन में था कि मैं पूछूं, लेकिन आप होस्ट कर रहे हैं कि सर ये पिछली बार भी ब्लंडर हुआ था कि बीजेपी को सेकंड नंबर की पार्टी दिखा रहे थे, लेकिन वोटिंग के बाद कम से कम जैसा आपने कहा वो दिखाना पड़ा कि नहीं अब तो बीजेपी आगे है, जीत रही है, कम से कम ना भी जीत रही है, हंग भी है तो सबसे बड़ी पार्टी बन रही है। ये ब्लंडर आप बार बार रिपीट करते हैं तो सिर्फ जेडी jaipur dialogue का ही आ, पे या abhishektiwari पे सवाल उठता है कभी-कभी, अगर हम लोग एक आध परसेंट का इधर उधर हो जाता है तो वहां की क्रेडिबिलिटी बनी रहती है। इसका सर तरीका क्या है क्रेडिबिलिटी बनाए रखने का? दूसरा जो सर आपने सवाल पूछा आया आप ग्यारह पे, उस पर थोड़ा सा मैं बता दूं, ये चलेगा सर अभी, क्योंकि बीजेपी कई लोगों के टिकट तो इस बार काटेगी, हालांकि हिमाचल के तर्ज पे नहीं काटेगी, दूध का जला छाछ फूक फूक के पीने की बात है, तो शायद विनिंग में उतना नहीं है, लेकिन इसको ये देखने के लिए कि येदियुरप्पा फैक्टर बहुत ज्यादा है लिंगायत में, और लिंगायत पे फोकस्ड है इस बार बीजेपी की, वो नहीं चाहती कि वो। अच्छा, अगर हम एक आपके दर्शकों के लिए थोड़ा रोचक बात बोलता हूं, पिछले दो चुनाव में पैंसठ ऐसी सीटें हैं जहां पे बीजेपी ने अपनी सीटें रिटेन की है, तेईस ऐसी सीटें हैं बीजेपी की जहां पे पिछले तीन चुनाव से वो नहीं हारी है, कभी नहीं हारी है। जो आखिरी चुनाव बीजेपी हारी थी उसमें एक और फैक्टर था सर, येदियुरप्पा अपनी पार्टी बना के अलग लड़ रहे थे। वो वोट परसेंट अगर आप उस इलेक्शन में भी अगर बीजेपी के साथ ऐड करेंगे तो वो चुनाव भी बीजेपी लार्जेस्ट पार्टी रहती। तो इस बार कोई चौथी बार मुझे एक्स्ट्रा ऐसा कुछ नजर नहीं आ रहा है कम से कम जो कांग्रेस का वोट शेयर अचानक बीजेपी से पांच परसेंट बढ़ा दे। कुछ लोग ये भी सवाल पूछेंगे कि अभिषेक जी आपने बीजेपी को सैंतीस दिया, कांग्रेस को उनचालीस दिया, फिर भी कांग्रेस जो है वो सीटों में जो है वो कम क्यों हो जा रही है? उसका बहुत बड़ा कारण है कि जो कांग्रेस का वोट शेयर है वो बीजेपी की तरह एक साथ नहीं है। बीजेपी ऐसी पच्चीस सीटें जहां पे कभी नहीं जीती कर्नाटक में, और इस बार भी वो नहीं जीतेगी। जो मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया है या फिर कोला, कोलार का आप एरिया देखिए, कोलार में एक विधानसभा जीती और वही जीतेगी इस बार भी। तो और वहां पे ह्यूज मार्जिन से कांग्रेस जीतती है, तो वोट परसेंटेज जो है वो उनका स्प्रेड हो जाता है इसी वजह से। जी, तो मुझे लगता है कि ये जो ओपिनियन पोल का खेल चल रहा है, इसमें एक चीज हम लोग मिस कर रहे थे बार-बार, वो जो धीरेन्द्र सर ने कहा कि मोदी और योगी फैक्टर, क्या ऐसा कांग्रेस के पास मास वोट पुलर है जो हमने बताया कि बावन से पचपन ऐसी सीटें जो फंसी हुई हैं, इसमें से अगर बीजेपी पैंतीस लेके आएगी तो इस बार मेजोरिटी है। मैं अभी नहीं कहना चाहता, बड़ी जल्दी होगी, लेकिन अगर इस बार हंग असेंबली न भी आए तो मुझे लगता है कि हम सबसे सबको चौंकना नहीं चाहिए। हो सकता है बीजेपी मेजोरिटी, सिंपल मेजोरिटी किसी तरह पा ही जाए। जी।
अभिषेक जी, आप राहुल गांधी को सीरियसली नहीं ले रहे हैं।
<laughs> मैं उन्हीं के भरोसे बोल रहा था सर।
मुझे इस पे आपत्ति है।
मैं ओंकार जी, इससे पहले कि आप राहुल गांधी पे जाए, मेरा प्रश्न आपसे है कि लिंगायत वोट कितना कंसोलिडेट होगा इस बार? और एक फैक्टर ये पूछूं मैं आपसे, और दूसरा फैक्टर कि ये जो एमएलएस जो हैं ये कांग्रेस जेडीएस से स्विच करके आए और दोबारा इन्होंने चुनाव लड़के और भाजपा की सरकार के साथ में रहे, ये इनके कारण जो है वो करप्शन बहुत बड़ा फैक्टर बना हुआ है। पॉइंट नंबर दो। पॉइंट नंबर तीन जो है वो ये है कि जो बेंगलोर सिटी और बेंगलोर रूरल, बेंगलोर रूरल तो डीके शिवकुमार का बिल्कुल एक तरह से बैस्टन है, तो वो चार सीटें छोड़ दीजिए। अट्ठाईस सीटें जो बेंगलोर अर्बन की हैं उसमें पिछली बार भाजपा पिछड़ी थी और जो मेरे पास जो भी सूचनाएं हैं वो ये कह रही हैं कि इस बार भी पिछड़ेगी, हो सकता है पिछली बार से अधिक पिछड़े। जी।
सबसे पहले सबसे पहला सवाल ले लेते हैं। <clears throat> लिंगायत 2019 के लोकसभा चुनाव में संजय जी, लिंगायतों के 87% वोट जो हैं बीजेपी को मिले थे। एक तरफा लिंगायत 2019 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को पड़े थे। वोकालिगा भी मतलब आप ये देखो ना कि 60% जो है वोट बीजेपी को मिले थे और 33% जेडीएस कांग्रेस को मिले थे।
तो मुझे नहीं लगता कि लिंगायत में कोई बड़ा शिफ्ट, क्योंकि जब लोकसभा में उनको सतासी प्रतिशत मिल रहे हैं, उनका कोई नेता प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार थोड़ा था, लेकिन वो अगर एकजुट होकर के नरेंद्र मोदी को जिता रहे थे, प्रधानमंत्री बना रहे थे, तो इस बार तो विधानसभा का चुनाव है और बीजेपी के पास भी इस समुदाय से मतलब बहुत कद्दावर और सम्मानित नेता है, तो वो कोई शिफ्ट करेंगे मुझे लगता नहीं है। थोड़ा बहुत दो चार परसेंट इधर उधर हो जाए, उससे ना कांग्रेस जेडीएस का भला होने वाला है और ना कांग्रेस का कोई बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। दूसरा सवाल आपका क्या था संजय जी?
दूसरा सवाल था जो ये दूसरे जो एमएलएज जो हैं दूसरी पार्टी से जो आए हैं उनकी वजह से जो करप्शन का इनके ऊपर दाग लगा है, वो कितना बड़ा फैक्टर?
हाँ, वो देखिए, उस मामले में भारतीय जनता पार्टी बैकफुट पर आती है, क्योंकि ये भारतीय जनता पार्टी की एक कमजोर नस है, अभी भी बनी हुई है। और अलग-अलग राज्यों में चुनाव के समय जिस तरीके से ये लाइन लगा करके दूसरे दलों के नेताओं को भर्ती करते हैं, अब वो करते तो इसलिए हैं कि भाई उनके जो समुदाय हैं या जिन जातियों से वो आते हैं या जिन क्षेत्रों से आते हैं, वहां कुछ प्रतिशत वोट भी अगर ऐड हो जाएं बीजेपी के साथ तो फायदा मिलेगा। जहां जहां थोड़ा बहुत ढीला है वहां पोजीशन और टाइट होगी, अच्छा चुनाव लड़ पाएंगे। लेकिन ओवरऑल जब छवि की बात आती है तो लोगों को ये कहने का मौका तो मिल ही जाता है कि फिर कांग्रेस में और आप में अंतर क्या है। कल्चर तो आपने वही अपना ली है, यानी कांग्रेस के ही हथियार से आप उसको मारने के लिए अब उसी राह पर चल निकले हैं। जो तीसरा सवाल था आपका कि बेंगलुरु और आसपास का जो पूरा इलाका है वो तो भारतीय जनता पार्टी की कमजोर नस है और मुझे नहीं लगता कि उसमें इस चुनाव में भी कोई इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा हमें और आपको।
सर, करप्शन पे एक बात बोलना था, इसके पहले मैं भूल जाऊं बात।
जी।
देखिए, मोदी जब रैलियों की शुरुआत करेंगे तो उनके पास मैसेज देने के लिए बहुत बड़ी बात है कि कोई ये ना सोचे कि सिर्फ विपक्षी दलों के नेताओं पे ही सरकार कार्रवाई कर रही है। एक बीजेपी का भी एमएलए है जिसको जेल भेज दिया गया करप्शन के नाम पे कर्नाटक से ही। तो एक बड़ा पक्ष है जो लगता है jaipur dialogues को।
ये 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 कर्नाटक की जनता अच्छी तरह से समझती है।
हाँ।
वहाँ की जो लोकायुक्त पुलिस है वो राज्य सरकार के अधीन नहीं है, वो पूरी तरह से स्वतंत्र है।
हाँ ठीक है,
लोकायुक्त पुलिस ने पकड़ा है, उसका क्रेडिट भाजपा भारतीय जनता पार्टी कर्नाटक से बाहर तो ले सकती है, कर्नाटक में नहीं ले सकती।
नहीं बात ठीक है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि नरेंद्र मोदी इस मुद्दे पे नहीं बात करेंगे कि अगर बीजेपी भी हो रहा कार्रवाई हो रही कम।
अगर समझदार होंगे तो नहीं करेंगे, लोगों को लोग वहाँ अच्छी तरह से समझते हैं।
चलिए ठीक है, ये देखेंगे हम, वो तो आप अगले एक महीने में देखने की बात है,
वो वो अगर करेंगे भी तो गलती करेंगे, मुझे नहीं लगता कि उससे कोई फर्क पड़ेगा।
क्योंकि ईडी ईडी का भी रेड हुआ है एक विधायक पे जिसपे सात करोड़ पकड़े गए थे।
अच्छा, ईडी का अगर हो गया है तो ईडी का क्रेडिट वो ले सकते
हाँ, मैं वही कह रहा हूँ कि ईडी का भी रेड हुआ है कर्नाटक के इस पे, जिसपे अभी पूरा
लोकायुक्त पुलिस वाला नहीं ले सकते। जी।
लोकायुक्त वाला ईडी वाला तो लेंगे कि ईडी ने हाँ बीजेपी के नेता को भी नहीं छोड़ा, तो ये सारा करप्शन पे तो चाल चलेंगे वो मेरे ख्याल से।
वो शायद वो शायद बीजेपी के।
जी, तो अब धीरेन्द्र जी, यही तीनों प्रश्न जो मैंने ओंकार जी से पूछे थे वो आपसे, और उसके बाद फिर हम चलेंगे दर्शकों के प्रश्नों पर। दर्शकों के प्रश्न बहुत कम आ रहे हैं, तो मैं दर्शकों से अनुरोध करूंगा कि कृपया आप अपने प्रश्न व्हाट्सएप के माध्यम से और सुपर चैट के माध्यम से पूछें अवश्य। यहाँ पर बहुत तगड़ा पैनल बैठा है जिनको सबको बहुत गहरी जानकारी है कर्नाटक के और चुनावों के बारे में। साथ में वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को सपोर्ट भी करें। जी धीरेन्द्र जी।
कई बार मैं इस बात को लेकर बड़ा मतलब ये मेरा व्यक्तिगत है कि करप्शन का कितना फर्क पड़ता है, ये बात मुझे हमेशा बड़ा इंटरेस्टिंग लगती है। और खासतौर से <laughs> बेंगलोर जैसे इलाकों में जहां जहां बेल्लारी जहां बेल्लारी है, जहां रेड्डी बंधु जीतते हैं और जिताते हैं, जहां श्री रामलू जीतते हैं, मैं मैं हैरान होता हूं कि करप्शन वाकई इशू है तो मुझे कई बार डर लगने लगता है कि इसका मतलब गड़बड़ हो रही है, समझ नहीं।
हम्म। और डी के शिवकुमार कैसे जीतते हैं फिर तो?
मैं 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 यही मैं यही कहने की कोशिश कर रहा हूं कि ये सब चीजें जो बल्लारी बंधु जो रेड्डीज को जानता है, जिसने वहां जाके बल्लारी को देखा होगा एक भी बार, वो ये समझ जाएगा कि करप्शन यहाँ सिर्फ तभी काम आता है जो अखबारों में लिखने के लिए होता है या डिबेट्स में काम होता है, वो वहां उसका बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। बल्कि वहां जो पिछली बार चुनाव लड़ रहे थे दोनों लैंड मतलब खनन के बड़े मान, बहुत बड़े अनिल लाड, अनिल लाड शायद वो मैं वो मिनिस्टर भी था उस वक्त जब मैं बेल्लारी गया था, श्रीरामुलु के सामने वो टकरा रहे थे, तो सबके ऊपर इतने चार्ज थे। अभी आप आ, चाहे वो बीजेपी के हों या कांग्रेस के हों, वो सब लोग उतने ही गहराई तक हैं और उनको मालूम है कि हमको देना है सामने वाला। चूंकि जो वोटर मुझे लगता है कि जो शिफ्ट करता है, जो स्विंग वोटर होता है, उस पे लास्ट मोमेंट पे ये फर्क पड़ता होगा, जो कास्ट पॉलिटिक्स से थोड़ा सा अलग होते हैं या रिलीजियस पॉलिटिक्स नहीं। लेकिन जिस तरह की शार्प एज पॉलिटिक्स आप उनको वहां दिख रही है, जस्ट लाइक बंगाल की तरह है। लेकिन यहाँ सिर्फ एक चेंज है, वो ये है कि यहाँ जेडीएस एक बैलेंसिंग व्हील है और वो उस चीज को कई बार उसका किसके साथ एक बेहतर, चूंकि एक ये भी होता है कि जिन सीटों पर आप बहुत ताकतवर नहीं है या आपके लोग चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, तो उस पे आप किसको मूव करते हैं, किसको आप ये इशारा करते हैं कि ठीक है ये मेरा, हम लोग चुनाव जरूर इसके खिलाफ लड़ रहे हैं ये, लेकिन मेरा दुश्मन नंबर पहला नहीं है, ये पहला है और ये दूसरा है। ये, ये आपको लास्ट इलेक्शन में भी दिखाई दिया था और ये इस इलेक्शंस में भी दिखाई देगा कि उन इलाकों के बाहर जेडीएस किसको अंदर खाने सपोर्ट करता है, क्योंकि बाकी तमाम चीजें जैसे लिंगायत के हैं या मठ हैं, वो जब तक जब तक येदियुरप्पा बीजेपी के साथ फुल फ्लेज मन के साथ हैं तब तक उस वोट में कोई चेंज नहीं हो रहा है। चाहे वो आप मठों में जाइए, आप सब जगह जाइए, वो साथ खड़े दिखते हैं। आ, याद होगा आपको मठों की राजनीति के सहारे सिद्धारमैया ने टुकड़े भी करने की, दो हिस्सों में बांटने की भी कोशिश की थी, मतलब उस कोशिश तक पहुंचे थे वो। आ, बहुत ही मुझे लगता है कि ये दुर्भाग्य था किसी भी उसको, लेकिन जातिवाद की राजनीति के चरम यस वैरशैव में ना, तो उन्होंने कोशिश की थी।
हम्म, लिंगायत और वीर शैव करने का कोशिश।
तो मैं आ, मुझे लगता है कि शायद यही वो ताकत थी जो येदियुरप्पा को इस बात को समझाने में कामयाब हुई थी कि ये किसी भी हद तक अगर आप बिखरते हैं तो ये बिखरा सकते हैं। तो उस ताकत को संजो के वो बीजेपी के साथ इस बार रखेंगे, रखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि वो बहुत ही, चूंकि जो एक मैंने देखा है, ये मैं माफ कीजिएगा उन तमाम नेताओं से माफी मांगते हुए, लेकिन जो रीजनलिस्टिक और कास्ट पॉलिटिक्स के लीडर होते हैं वो जस्ट लाइक डेस्पोटिक नेचर में होते हैं। चाहे वो सिद्धारमैया हो, उनकी एरोगेंस पार्टी की एरोगेंस से बड़ी होती है, चाहे वो येदियुरप्पा हो, उनकी एरोगेंस, और वो तो इतने एरोगेंस में रहते हैं कि उन्होंने शोभा के नाम पर भी आपने देखा होगा पार्टी से अलग हो जाने वाली चर्चाएं किस तरह अलग हो गए थे और पार्टी को नीचे ले आए थे। अभी भी वो अपने बेटे राघवेंद्र को, हालांकि इस बार जो है मोदी हाथ पकड़कर उनका गए हैं, साथ में गए हैं, चेहरा हटा दिया, तो बीजेपी कोशिश कर रही है कि वो सेचुरेट कर सके उनकी जो महत्वाकांक्षा, अनबाउंड महत्वाकांक्षा है, और उनको साथ रखते हुए इस इलेक्शन को लड़े। तो ये बहुत जरूरी है, पहली और प्राइम शर्त है कि लिंगायत कंप्लीट शिफ्ट वोट दें बीजेपी को, वरना तो बीजेपी की कोई गुंजाइश वहां नहीं बैठती है। दूसरा ये है कि जो मैं बार-बार कह रहा कि करप्शन कोई ऐसा इशू वहां नहीं है सिवाय बेंगलोर के उन अखबारों में जो वहां से छपते हैं और बंटते हैं, क्योंकि वहां जाने के बाद इसके अलावा बहुत ज्यादा सब लोग वहां इसी पर बात करते हैं कि ये हमारा आदमी है, ये तुम्हारा आदमी है। मैं उधर से टुमकुर से लेके अगर आगे की तरफ आप जाएंगे, कोलार जैसे हिस्सों में घुसेंगे, तो वहां इस पर कोई बात ही नहीं होती, मतलब इस करप्शन जैसे इशू पर। रही बात इसकी कि आ, जो बहुत बड़ा शिफ्ट नहीं दिख रहा संजय जी, मतलब हो सकता है निराश हो आप भी और दर्शक भी मेरे से इस बारे में, क्योंकि मुझे पिछली बार के इलेक्शन से बहुत बड़ा शिफ्ट अभी तक नहीं दिख रहा है। हम हम लोग लिख रहे हैं, हम लोग उसको चूंकि हमको नया बनाना है कॉपी, इसलिए नया लिख रहे हैं, लेकिन वहां की सिचुएशंस में कोई चेंज नहीं हुआ है। आप एक के बाद एक देखेंगे, एनआईए की रेड्स हैं तो वो पर्टिकुलर उस पर है, तो उसका जो बीजेपी का वोटर है वो उसको लेकर बहुत खुश हो रहा है, और जो विरोध में है वो उसके विरोध में है लगातार। अगर आप कोस्टल एरिया में घुसेंगे तो ऐसा नहीं है कि पिछली बार भटकल के भाइयों की वजह से बहुत बड़ा चूंकि गुस्सा था, इस बार वो शांत हो गया होगा, नहीं, क्योंकि वो रोज देख रहे हैं। अगर आप देख रहे होंगे रामनवमी के जुलूसों पे जिस तरह धार्मिक जुलूसों पे पथराव हुए, जो सारी चीजें हुई, ये सब वोटिंग के कन्वर्जन है, ये उन ये सारी चीजें असर डालती हैं, अब सब जगह असर डालती हैं, खासतौर से वोटिंग पैटर्न पर। तो मुझे लगता है कि जो पांच से दस परसेंट वोटर, हिंदू वोटर तैयार हुआ है, जिसने कास्ट का दायरा तोड़ा है, वो वोटर्स बीजेपी की इस जीत को तय कर सकता है या सबसे बड़ी पार्टी बना सकता है। न कांग्रेस के पास कोई नई चीज है कहने के लिए, और मैं इस बात के लिए पूरी तरह से मुतमईन हूं कि बीजेपी के पास भी कोई नया बताने के लिए नहीं है। उसके पास वही चेहरे हैं, वही लोग हैं, बासवराज बोम्मई हैं, अपनी विरासत की कहानी सुना सकते हैं। प्रधानमंत्री मोदी इस बार जिन इश्यूज को लेकर बताने की कोशिश करेंगे, वहां ज्यादा इसलिए भी नहीं खेल पाएंगे। आप सिर्फ करप्शन पर कह रहे हैं, मैं बाकी चीजों पर भी कह रहा हूं, क्योंकि बैंगलोर पढ़ी लिखी सिटी है, वेल नोन सिटी, जिसके पास स्ट्रक्चर ज्यादा है, लेकिन वो वोट डालने नहीं जाता, तो इसीलिए उसको इस बात से फर्क नहीं पड़ता है कि क्या हो रहा है, जातिगत पे निकलेगा, वोट दे आएगा। और जो मुझे नहीं लगता कि इतना खराब काम प्रधानमंत्री मोदी के नाम से वहां हुआ होगा कि लोग वहां उनके वोट भाग जाए, मतलब बीजेपी के वोट भागेंगे नहीं। तो तीनों पार्टियां अपने वोटों के, मुझे लगता है इस बार, हालांकि मैं एक गैस ही कह सकता हूं अभी तो, चूंकि हम लोग जब तेरह को बात करेंगे मई को, तब ज्यादा स्ट्रांगली कह पाएंगे, लेकिन मुझे लगता है कि इस बार शायद जेडीएस का परसेंटेज ऑफ वोट कम होना चाहिए, क्योंकि अब आप एक उम्मीद खोने लगते हैं, शीन चली जाती है पार्टी की लंबे समय तक, जब आप सत्ता में दूसरे के सहारे आते हैं और वो सहारा अभी कोई दिख नहीं रहा। तो पिछली बार तो वो लग गया था, लेकिन इस बार मुझे लगता है कि उनकी पार्टी, जिस तरह हम लोग वहां देख रहे थे त्रिपुरा में भी, कि कांग्रेस और जो बीजे ये अपना लेफ्ट पार्टीज हैं, वो मिलके भी, हाँ, मिलके भी विनिंग मार्क तक नहीं जा रही थी।
लेफ्ट।
तो मुझे लगता है इसी तरह से वहां <clears throat> इस बार जेडीएस का शेयर घटेगा और वो शेयर कोई कारण नहीं कि वो कांग्रेस को ताकत देता हुआ दिखे। तो मुझे लगता है कि करप्शन कोई इशू नहीं है, बीजेपी ने और कांग्रेस के ऐसे कोई नई चीज नहीं है। बीजेपी के पास सिर्फ एक नई चीज ये है कि राज्य के बाहर के नेता वहां लोकप्रिय हैं और वो ताकत दे सकते हैं, क्योंकि जितनी वहां की पंपिंग पावर है उतनी तो है ही, बाकी बाहर से दो मिल रही। मेरे जो बीजेपी को आगे रखने का जो आधार है उसमें यही मायने रखता है ज्यादा।
जी, तो अब हम चलते हैं दर्शकों के दो प्रश्न आए हुए हैं, उन दो प्रश्नों को हम हम ले लेते हैं। ईशान शर्मा जी पूछ रहे हैं, is Natwarlal party playing any role in Karnataka? Abhishek ji.
जी आम आदमी पार्टी का इंटरनल सर्वे आया है जी और दो सौ दो सौ पूरी आईबी की आईबी की रिपोर्ट है जी, आईबी की रिपोर्ट है जी, 223 में से हम लोग 181 सीटें जीत रहे हैं जी।
क्या कह रहा है जी?
बाकी 15-20 कांग्रेस और 15-20 इधर उधर आ रही है, वरना आम आदमी पार्टी की तो सरकार बन रही है। अगर मोदी जी में चले हिम्मत है तो बिना ईवीएम के चुनाव करके दिखाए जी हमारे इस इंटरनल सर्वे के बाद।
अच्छा जी, चलिए जी, बहुत अच्छा जी, देखते हैं जी। नेक्स्ट जी,
पिछली बार पिछली बार भी इनके लोग लड़े थे और मैंने एक का इंटरव्यू लिया था, मैंने पूछा था कि भाई केजरीवाल साहब कहाँ हैं? कहने लगे वो आ जाएँगे, लेकिन वो बेचारा अपना पैसा फूंक के बैठा था और रिकॉर्ड बनाते थे जमानत जब्त होने के। इस बार भी वहाँ बनेंगे।
next, your view on ESP party, when will
मुझे लगता है
ESP मतलब sir?
you invite Ankur on JD? भाई हमने तो उनको बुलाया था गुरुवार को, लेकिन वो मैसेज उन्होंने पढ़ा नहीं टाइमली, तो इसलिए नहीं हो पाया। अब देखेंगे जब अगला मौका कब मिलता है। अब आप में से कोई यदि ईएसबी पार्टी के बारे में जानकारी रखता हो तो बोल सकता है।
नहीं, मैं मैं नहीं बता पाऊँगा।
अभिषेक जी शायद बता दें।
मुझे लगता है जो थोड़ा बहुत प्रभाव होगा जम्मू में होगा। सर देखिए, राजनीति पार्टी बिहार में से हूं मैं, रोज बनते हुए देखता हूं सर। देखिए राजनीति में मुझे लगता है चुनाव लड़ने के लिए दो चीजों की बहुत जरूरत होती है।
ये रेड्डी की पार्टी तो नहीं है? रेड्डी जो अलग होके गया है।
नहीं नहीं सर, ये <laughs> उनकी पार्टी नहीं है। जो भी पार्टी है, मैं ये एक बात कहना चाहता हूँ, किसी पार्टी को चुनाव लड़ने के लिए दो चीज की आज के समय बहुत जरूरत है, एक कैडर और दूसरा मनी। इसके बिना सर, एक पुष्पम प्रिया नाम का आपने सुना होगा, धीरेन्द्र सर जानते होंगे बिहार इलेक्शन में, पुष्पम प्रिया ने हर एक अखबार के फ्रंट पेज पे अपनी फोटो छपवाई थी और बहुत पैसे वाली थी और चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट।
अब हाँ, सब
एक जो है वो बोरिंग रोड वाले इलाके में उसको 150 वोट मिले थे, बाकी उसके सभी अंग्रेजी हिंदी स्पीकर जितने थे सबकी जमानत जब्त हो गई। देखिए सर, हिंदुत्व के नाम पे या किसी नाम पे भी पार्टी बनाना, आपका संगठन इस वक्त क्या हिंदू महासभा से बड़ा है? किसी के भी मैं बारे में बात करूं, देखिए इसमें कोई सीरियसली ले अगर मेरी बात को, सोचे धैर्य से।
ए, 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 संजय जी मैं थोड़ा सा माफी मांगते हुए निकलने की कोशिश करूंगा, मैं जा रहा हूँ।
जी जी
हाँ बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है।
मुझे आप हाँ हाँ, क्योंकि क्वेश्चन नहीं था इसलिए मैं माफी।
अब हम बंद ही कर रहे हैं तो वैसे भी ये ये सब्जेक्ट जो है ये रिलेटेड नहीं है अपने कर्नाटक चुनाव से, तो हम इसको बंद ही कर सकते हैं यहाँ पर
हाँ ठीक है जी जी
जी जी
डिस्कशन को।
ठीक ठीक है।
जी जी जी।
तो मैं सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद। धीरेन्द्र जी, ओंकार जी, अभिषेक जी, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ।
जय हिंद, वंदे मातरम।
बहुत धन्यवाद सभी को, नमस्कार।
वंदे मातरम।
जय श्री राम।